अब जब की इंट्रोथ 30 देज का समय बचा है जब स्टूडेंट बोर्ड इग्डामेशन के प्रिप्रेशन को करने में समय पाएंगे और इसमें आइसे क्लास्टेंट एंड आइसे क्लास 12 के स्टूडेंट का सबसे बड़ा चैलेंज जो आ रहा है स्कूलों में प्रिबोर्ड इग्डामेशन के दावराने स्टूडेंट पूछ रहे थे और ऑनलाइन भी बहुत सारे करते हैं या टेलिग्राम से बतात पूछते हैं अपने डाउट को कि मौग टेस्ट एक्चुली कैसे थे तो यहां पर 30 देग से 45 जो भी समय आपके पास अपर किसी भी एक सैंपल पेपर को रैंडमली चूज कर लेता हूं किस को किस तरह से सॉल्व करने हैं और क्या कुछ करने हैं सैंपल पेपर को लेकर तो वहां पर आप देख लेंगे कि सैंपल पेपर किस सब्जेक्ट के हैं और यह साम से वैरी करते हैं और टाइमिंग को ल करने के लिए और अपने आंसर को भरने के लिए होता है उसको आप रिजेक्ट कर दे कि वज़ टूर करते हैं और तूर में ऑनेस्ट को दे मैं तो करता हूं सभी स्टुडेंट के साथ की आम अप्टेस्ट अरडे मैक्सिमंग विदिन चुडेट अमोटेस्ट इस अमस्ट करेज हैं आपने उस काम को करने को थान लिया है कि नहीं किया है और जब थान लिया तो C-IC, का यह जो अस्टेंड़ के लिए यह या अईसे सी कुडास्ट के लिए है वह कितना आपके इसाब से सूटेड है आपने कमियों को तो देख सकते हैं विए और जब आप आंसर भी यही पर देदा होते हैं और जब आप आंसर को देख रहे होते हैं तो यह नहीं कि थोड़ा साथ मिल गया तो फूल मार्च देजें यह बहुत बड़ा confusion है बहुत साथ स्टुडेंट आपने आपको फूल मांग देते हैं और उसके बाद जब पता है कि उनकी उस तरह से मांस्वाट एजामसन में नहीं हो तो बहुत तरह की प्रशानिया खरी हो जाए तो आपको यह देखने है कि कि इतना टाइम किस सेक्षण के ऊच्वाटर करें तो प्रफिए एक सेक्षन में किस कुस्ट्टिन में आपके टाइम कंजबसन हो रहे है और वाहां पर एक स्टॉक वाच रखे रहें या मुबाइल करके वहाँ पर उसके स्टॉप वाच कर लेंगे तो यह पता चलता रहेगा ना कि इस कोच्छन के आंसर को लिखने में आपके ज्यादा सावे कंजीम हो रहा है और उस इसाब से काइन को भी मैनेज कर लेंगे पर आपके जो मॉक टेस्ट है उसके चेकिंग का से करें एक तो सेफ चेकिंग का है चेकिंगे उस पर फोकस करने है जिन चेप्टरों में स्ट्रोंगनेस है मतलब की अपकड की अपकड तुडेंट की अची है वहां पर चेप्टरों को और ज्यादा दुरूस्त करेंगे क्योंकि तो वहां पर बहुत पर बताता है कि स्टूडेंट के पास एक्चुली क्या कुछ है फिजिक्स केमेस्ट्री बायो इन सब में आंजर के साथ प्रोसेस लिखा जाता है बार बार आपको बता रहा हूं तो वहां पर देखने है पर स्टूडेंट ने प्रोसेस 22 को स्टेप्त को पॉलो किया है लोजी कहां पर है कंसेप। कहां पर है सरहां करेगा च्यायस्टेंट क्यों यहां प्र नहीं आएगा डिसी-स न चूजिए c alan बेस्ध को सिनुन को भी लागूकर अमद्बिक्री चाह है कि उनके पास जो ही बुक उने पॉड़ा कि हो आइसे से क्रास्टेंट के लिए है या कि वे अपने प्रेप्रेशन को डबल लेबल पर करें अब अब देखें इस अब्जेक्टिव में केवल अंदाधी टकर नहीं मारें क्योंकि अब्जेक्टिव बहुत ही कंप्लेक्स टाइप का है एक क्वेश्चन एक आंसर एक मारें पर इस एक आंसर को आपने सही बताया तब ना उसके लिए आपको लाइन बाइन बाइन पढ़के बुक में अंडरलाइन करना होते हैं पुरा पढ़ने का समय नहीं है तो बह करने मौक टेस्ट को लेकर अब जबकि एक्शुली 30 डेज का टाइम है इस्टूडेंट को यह चाहिए कि वो अपनी तयारी आयर लेबल पढ़ ले जाए जिसको हम लोग करते हैं कि स्मार्ट स्टडी का मतलब है कि अपने टाइम को सेफ करना है और कम समय में ज्यादा से ज् हाइकर के आउट्वुक देने है यही होता है और इसके लिए एक बेहतर टाइंटेबल के जुभी जबत करती है आप अपने हिसाब से टाइंटेबल बना लेए लाइक करने के साथ चैनल को सब्स्राइब करके रखें